आप अपने तुलसी के पौधे में काले कीड़े लगे हैं और आप परेशान हैं, सोच रहे हैं कैसे निकालें, क्या डालें, तो वही सारी चीज़ें समस्या का समाधान लेकर के आई हूँ। आप लोग वीडियो को देखिएगा ये क्या चीज़ है, इसको कैसे डालना है, तो आप लोगों को वीडियो में बताऊँगी, तो आप लोग वीडियो को पूरी देखिएगा। जानते ही हैं कि तुलसी हमारे हिंदू धर्म में मानता है कि घर में लगाना बहुत ही शुभ होता है तुलसी का पौधा, और इसकी पूजा भी करना। और देखिए तुलसी का पौधा अगर हमारे घर में लगा रहता है तो जो नकारात्मक ऊर्जा होती है वो हमारे घर में प्रवेश नहीं करती है। अगर हमारे घर में तुलसी का पौधा घर आंगन में लगा है तो तुलसी का पौधा हमें अपने घर आंगन में ज़रूर लगाना है। और देखिए अभी देवउठानी एकादशी आ रही है तो उसमें हम तुलसी के पौधे की पूजा करेंगे। उस दिन उस तुलसी का और शालिग्राम का ब्याह हुआ था तो सब लोग ब्याह करेंगे। तो आप लोग अपने तुलसी के पौधे को अगर हरा भरा स्वस्थ घना बनाना चाहते हैं तो जो मैं बताने वाली हूँ आप लोग ज़रूर करिएगा। And welcome to MK garden. तो आ गए एक नए वीडियो लेकर के आप लोगों के साथ, बहुत ही खास और बहुत ही जानकारी भरी। आप लोग वीडियो बने रहिएगा और वीडियो को पूरी देखिएगा। तो आज मैं बताऊंगी तुलसी के प्लांट के कि सर्दियों में केयर कैसे करें, और सर्दियों में तुलसी के पौधे में बहुत सारे कीड़े लग जाते हैं तो वो कीड़े कैसे हटाएं, तो आज इसी के बारे में है। तो आप लोग वीडियो को पूरी देखिएगा और चलिए शुरू करते हैं। देख लीजिए फ्रेंड, मैं आ गई अपने तुलसी के पौधे के पास और सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि इसमें मेरा तुलसी का पौधा बहुत ही बड़ा हो चुका था और उसकी जड़ें रूट बाउंड हो गई थी और उसकी पत्तियाँ एकदम से सारी झड़ कुची थी, तो मैंने उसको निकाल के यहाँ पे दूसरा पौधा उगाया हुआ है। और आप लोग देख सकते हैं पिंचिंग करने से ही ये नीचे से ही इतनी सारी ग्रोथ करी हुई है। एक दो तीन चार पाँच छः सात टहनी नीचे से ही इसने निकाल दिया है। मैंने इसकी पिंचिंग कर दिया था। तो इस तरह से अगर आप करते हैं तो ये प्लांट आपका नीचे से ही घना होना शुरू हो जाएगा। अब बात आती है कि अब देखिए मौसम चेंज होने लगा है, तो मौसम चेंज होने लगा है तो तुलसी के पौधे में इस तरह से माहू भी लगने लगी हैं और काले काले कीड़े भी लगने लगे हैं। आप लोग देख सकते हैं इस तरह से ये काले कीड़े लगेंगे और तुलसी के पौधे में जैसे ही काले कीड़े छोटे छोटे के भुनगे जैसे होते हैं, वो अगर वो काले कीड़े आपके तुलसी के पौधे में लग गए तो फिर आपका तुलसी का पौधा बर्बाद हो जाएगा, फिर आप अपने तुलसी के पौधे को बचा नहीं पाएंगे। इसलिए टाइम अभी है, अभी ही उसकी देखभाल और केयर कर लीजिए। तो देखिए फ्रेंड, तो जिस जिस पत्ती में बहुत ज़्यादा काले कीड़े लगे हैं इसको इस तरह से आप हटा दीजिए। हटाते जाएंगे तो आपका प्लांट सेफ रहेगा और प्लांट ख़राब नहीं होगा, नहीं तो आपका पौधा ख़राब हो सकता है। तो इसमें तो शायद ये काले कीड़े नहीं हैं, कीड़े ने इसमें से पता नहीं क्या किया है, कुछ समझ नहीं आ रहा, आप लोग देख सकते हैं। और अभी तो मेरा तुलसी का पौधा फ़िलहाल ठीक है और ये देखिए कुछ इसकी पत्तियां ख़राब होने लगी हैं।
तो जो पत्तियाँ ख़राब हैं उनको मैं हटा दे रही हूँ और थोड़ी सी इसकी पिंचिंग कर दे रही हूँ कि इसमें जो बन रही हैं ये मंजरी मंजरी को निकाले दे रही हूँ। और फ्रेंड, ये वाले कीड़े सर्दियों में बहुत ज़्यादा लगते हैं, आप लोग देख सकते हैं। ये जो बैठा हुआ है ना, ऐसे कीड़े सर्दियों में बहुत लग जाते हैं तो इन कीड़े से अपने पौधे को बचाना है, नहीं तो आपका पौधा पूरी सर्दी नहीं चल पाएगा और ख़राब होने लगेगा। और एक चीज़ को ध्यान में रखते हुए, जब तुलसी के पौधे के रात की ओस अब नहीं पड़नी चाहिए। तुलसी के पौधे को रात की जो ओस होती है ना, वो बहुत ज़्यादा नुकसान करती है। तो उसको भी नहीं, इस पौधे को बचाना है और हो सके तो आप इस तुलसी के पौधे को छाँव में कर दीजिएगा। जहाँ कम धूप आती हो, वहाँ रख दीजिएगा। क्योंकि ये तुलसी मैया है और तुलसी मैया को बचाना बहुत ज़रूरी होता है। क्योंकि घर में तुलसी का पौधा लगा रहेगा तो नकारात्मक जो ऊर्जाएँ होती हैं, वो हमारे घर में प्रवेश नहीं करती हैं। हमारे घर में सुख शांति बनी रहती है। और देखिए, हम तुलसी के पौधे को सुबह शाम पूजा भी करते हैं, दीपक जलाते हैं और आप देख रहे हैं अभी देवउठानी एकादशी आ रही है, जब तुलसी माँ और शालिग्राम का विवाह हुआ था तो वो भी हमें करना है, तुलसी माँ की पूजा भी करनी है तो करते हैं लोग, मैं भी करूँगी। तो फ्रेंड, हमें तुलसी के पौधे को अगर हम बचाएँगे नहीं तो कैसे कर पाएँगे? तो हमें अपने तुलसी के पौधे को बहुत अच्छे से ध्यान देना है और इसको बचाना है और इसको केयर करनी है और इसमें कौन से फर्टिलाइज़र क्या चीज़ें डालनी है, वो भी बताऊँगी आप लोगों को। तो देखिए, जो सबसे ज़्यादा अगर आपके पौधे में काले कीड़े लगे हैं तो मैं बता देती हूँ आप लोगों को कहाँ गया? आप लोग देख रहे हैं ये क्या है आप लोग तो इसको कूट करके और अपने पौधों में डाल देना है। ये है, मैं आप लोगों से बता दूँ, ये है कपूर। कपूर की सुगंध से जो चींटियाँ होती हैं, कीड़े होते हैं और जितने भी मतलब फंगिस ऐसे चीज़ें लगी होती हैं हमारे प्लांट में, वो सारी हट जाती हैं। तो इसको हमें अच्छे से कूट करके और अपने पौधों में और इसको घोल के छिड़काव भी कर सकते हैं। तो जो भी पत्तियों में कीड़े लगे होंगे वो हट जाएँगे। तो इस तरह से आप इसका उपयोग कर सकते हैं और ये दस रुपए की डिब्बी आप लोगों को मिल जाएगी। और अगर आप लोगों को कपूर नहीं डालना है फ्रेंड, ये इस तरह से आप लोगों को दस रुपए की डिब्बी मिल जाएगी। अगर कपूर नहीं डालना तो दूसरा उपाय है, ये है कंडे की राख जो पीढ़ियों से चला आ रहा है ये उपाय, तजुर्बा जो दादी नानी करती थी। तो इस तरह से हमें अपनी मिट्टी में भी डाल देना है और अपने पौधों में छलनी से अपने पौधों में डाल देना है। ये बहुत ही पावरफुल इस तरह से धनिया, पालक, बैगन, मिर्च, टमाटर, कोई भी पौधे में हम इस तरह से इसको डाल सकते हैं। तो तुलसी के पौधे में भी इस तरह से हम छिड़क सकते हैं। अगर इस तरह से हम छिड़क देंगे तो देखिए जितने भी काले कीड़े होंगे वो तो हट ही जाएँगे और जब भी हम पानी डालेंगे तो ये राख है जो धुल जाएगी। ये इसमें से कोई ऐसी कोई चीज़ नहीं मिली है जो हमारे लिए नुकसान करे और हमारे प्लांट के लिए नुकसान करे, ऐसी इसमें कोई चीज़ नहीं है। ये शुद्ध कंडे की राख है। तो ये यही चीज़ों से मैं अपने पौधों के बचाती हूँ, सेफ्टी करती हूँ, यही सारी चीज़ें मैं अपने पौधों में डालती रहती हूँ। और ग्रोथ ज़्यादा करनी है तो आप लोग मिट्टी में गुड़ाई करके हल्दी डाल दीजिएगा और हल्दी से आपके प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी हो जाएगी। हल्दी नहीं डालना तो आप लोग चाय पत्ती डाल सकते हैं। मैंने काफ़ी सारी चीज़ें आप लोगों को बताई हैं तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। और पानी एक चीज़ का ज़रूर ध्यान दे लीजिएगा, पानी ज़्यादा नहीं डालिएगा क्योंकि ज़्यादा पानी से आपका तुलसी का पौधा ख़राब हो सकता है। इसमें पानी जब एक लेयर मिट्टी की सूख जाए पानी तभी डालना है। और जैसे ही आप इसको तुलसी माँ को स्नान कराते हैं तो भर लोटा पानी डाल देते हैं, तो भर लोटा पानी नहीं डालना, ये आपके पौधे को नुकसान कर सकता है। और अब सर्दी आ रही है तो सर्दी में तो ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि सर्दी में वैसे भी पौधों को ज़्यादा पानी नहीं लगता है। तो आप लोग पानी अपने मिट्टी के और प्लांट के अनुसार ही डालें। पानी मिट्टी के और प्लांट की आवश्यकता अनुसार ही डालें, जितना पानी की मात्रा लगे उतना ही आप डालिएगा, देख करके मिट्टी चेक करके। एक मेरे कहने का मतलब है मिट्टी चेक करके डालिएगा। तो अगर आप परेशान हैं तो ये चीज़ें ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने तुलसी के पौधे को हरा भरा स्वस्थ घना बनाइएगा। इस तरह से मैं इनको बांध दूंगी तो ये मेरा पौधा इस तरह से देखिए कितना प्यारा कितना सुंदर दिख रहा है। तुलसी रामा श्यामा दो होती है, जिसमें रामा तुलसी में विष्णु भगवान और श्यामा में कृष्ण भगवान ऐसे वास करते हैं। तो कहते हैं कि तुलसी का पौधा घर में लगाना बहुत ही शुभ होता है। वास्तु के अनुसार हिंदू धर्म में भी मानता है कि तुलसी का पौधा घर में लगाएं। देखिए दवा में खांसी जुकाम खांसी जुकाम हर एक चीज़ में लगती है, तो आप लोग तुलसी का पौधा अपने घर में ज़रूर लगाएं। इस तरह से कपूर के गोली को कूट लेना है आप लोगों को और मिट्टी में डाल देना है और पानी में घोल करके पत्तियों में छिड़काव भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप ये उपाय करिए, ऐसे करके डाल दीजिएगा।